Hello friends, welcome to our own channel Daily Stock. तो आज हम आपको वक्रांगी लिमिटेड पे शेयर एनालिसिस बताने वाले हैं और साथ ही में फंडामेंटल्स के साथ बताएंगे कि आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट the bell icon. तो सबसे पहले आपको वक्रांगी लिमिटेड के बारे में बताते हैं। तो ये कंपनी ऐसी है जो टेक्नोलॉजी, एक टेक्नोलॉजी कंपनी है जो डिफरेंट सॉल्यूशंस बनाती है, वो भी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है। तो ये बेसिकली एक ऐसी कंपनी है जो सॉल्यूशंस बनाती है लाइक टेक्नोलॉजी रिलेटेड और गवर्नमेंट, ई गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए यूज़ आते हैं। अब बात करते हैं इसके कंपनी डेटा की। तो इसका मार्केट कैप है 4359.45 करोड़ का, तो एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका इंडस्ट्री का पी आप देखोगे तो 40.97 है, लेकिन कंपनी का पी यहाँ पर 58.79 है। तो यहाँ पर आपको इंडस्ट्री के पी से भी महंगे प्राइस पे ये शेयर मिल रहा है और बुक वैल्यू भी अगर आप देखें तो 1.64 टाइम्स पे आपको शेयर मिल रहा है। डिलीवरेबल परसेंटेज है 50.48, मतलब इतनी डिलीवरी इस शेयर की उठाई गई है। और इसका बीटा है 0.97, मतलब कि अगर मार्केट 1% ऊपर जाता है तो इसका शेयर प्राइस 0.97 के बीटा से ऊपर जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे फाइनेंशियल ट्रेंड की। तो जैसे कि 2018 में आप देख सकते हैं कंपनी का जो रेवेन्यू था, मतलब कि सेल्स, कंपनी ने 6054 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था। बहुत ही, बहुत ही अच्छा खासा रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया था। कंपनी को बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, बहुत सारे ऑर्डर्स मिले थे उस वजह से, और उस टाइम मुनाफा भी कंपनी को 680 करोड़ का था, 680 करोड़। लेकिन 2019 में यहाँ पर जो कंपनी के प्रोजेक्ट्स हैं वो डिक्रीज़ होने लगे, इतने ज़्यादा डिक्रीज जिसकी कोई हद नहीं है। जैसे कि 1059 करोड़ का कंपनी ने यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट किया था 2019 में, 6000 से डायरेक्ट 1000 पे आ गई। जो कंपनी का जो सेल्स है वो इतना ज़्यादा गिर गया है। उसके बाद 2020 में कंपनी का जो रेवेन्यू सेल्स है वो और भी, वो और भी नीचे आ गया 770 करोड़, और 2021 में तो 380 करोड़। इतना ज़्यादा कंपनी का यहाँ पर जो रेवेन्यू है उसमें डाउनफॉल दिख रहा है। और उसी के साथ 2019 में कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी थी वो 30 करोड़ थी, 2020 में 70 करोड़ थी और 2021 में 60 करोड़ थी। तो यहाँ पर कंपनी का जो रेवेन्यू है बहुत ही बुरी तरीके से गिरा हुआ है, ठीक है। और साथ ही में प्रॉफिट, प्रॉफिट्स भी यहाँ पर कंपनी के नीचे ही है। तो यहाँ पर ओवरऑल कंपनी का यहाँ पर फाइनेंशियल जो ट्रेंड है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है।
अब यहाँ पर बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो यहाँ पर प्रमोटर के पास है 42.6% का स्टेक, फॉरेन इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर 9.71% का स्टेक लिया हुआ है, डोमेस्टिक इन्वेस्टर ने 6.36% का स्टेक लिया हुआ है और पब्लिक के पास यहाँ पर 41.33% का स्टेक है। तो यहाँ पर कंपनी की ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पर कंपनी की अच्छी खासी है। अब यहाँ पर बात करते हैं रेवेन्यू स्टेटमेंट की, तो दिसंबर से अगर देखें तो यहाँ पर कंपनी ने पिछले क्वार्टर से मतलब लाइक दिसंबर में 74 करोड़ का कंपनी ने यहाँ रेवेन्यू जनरेट किया, मार्च में 101 करोड़ का कंपनी ने रेवेन्यू जनरेट किया, जून में यहाँ पर कंपनी ने अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट किया है 154 करोड़। और अगर इससे भी ज़्यादा कंपनी मतलब और भी अच्छा कंपनी कर पाई तो ये शेयर में फिर से हो सकता है उछाल देखने को मिले, वरना यहीं पे या फिर और भी इससे नीचे जा सकता है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो भी as per the as per the sales increase हो रहा है, वो भी दिसंबर में 16 करोड़ का प्रॉफिट हुआ, मार्च में 20 करोड़ का हुआ और जून में 23 करोड़ का हुआ है। तो यहाँ पर कंपनी का रेवेन्यू और सेल्स अच्छा खासा दिख रहा है एज पर द क्वार्टर. अब यहाँ पर बात करते हैं रिटर्न रेशोज़ की, तो जैसे कि 2019 में 0.96% था, जो रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी ने दिया है वो 0.96% था। मार्च में यहाँ पर बहुत ही अच्छा मतलब एज कंपेरेटिव टू 2019 इंक्रीज हुआ है 2.70% इक्विटी पर रिटर्न, और मार्च 2021 में 2.35%, मतलब कंपनी की जो इक्विटी है उस पर इतना रिटर्न दिया है कंपनी ने आ, उनके शेयर होल्डर्स को। आरओसी की बात करें तो 1.90% से वो अभी 3.10% पे है। रिटर्न ऑन एसेट्स की बात करें तो 0.92 से 2.18% पे है। 2019 से कंपेयर करें तो अच्छा खासा बढ़ा है, लेकिन 2020 के कंपैरिजन में यहाँ पर थोड़ी सी फिर से डाउनफॉल दिखी है। तो यहाँ पर कंपनी के जो रिटर्न रेशोज है इतने ज़्यादा भी अट्रैक्टिव नहीं है। लेवरेज रेशियो की बात करते हैं तो कंपनी डेट फ्री है, डेट यहाँ पर कंपनी का नहीं है, और इंटरेस्ट कवरेज रेशियो का डेटा यहाँ पर दिया हुआ नहीं है। तो यहाँ पर लेवरेज रेशियो तो ये एक अच्छी चीज़ है कि कंपनी डेट फ्री है, तो ये एक पॉजिटिव चीज़ है। अब एट लास्ट बात करते हैं यहाँ पर मार्केट प्राइस की, तो 5 ईयर हाई ये कंपनी का 515, ये उस टाइम बढ़ा था 2017-18 के पीरियड में जब कंपनी का जो रेवेन्यू है वो 6000 करोड़ हुआ था, और उसके बाद से जब कंपनी का हर क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू डिक्रीज हो रहे थे तो यहाँ पर कंपनी का जो आई uh, मीन जो शेयर है वो भी हर क्वार्टर में हर दिन कंपनी का यहाँ पर जो शेयर है वो गिरे जा रहा था और एट लास्ट यहाँ ये 40 और 50 के रेंज में आ गया ये शेयर और अभी भी ये 41.25 पे ट्रेड कर रहा है और ये यहीं पे घूम रहा है। 1.60% ऊपर था आज, 0.65 रुपीज़ ऊपर था। तो अगर आपको, मैं आपको लॉन्ग टर्म पर्पज़ के लिए नहीं बोलूँगी ये शेयर, क्योंकि बहुत सारे इन्वेस्टर्स ऐसे होंगे जिन्होंने 300-400 पे लिए होंगे, जिन्होंने अच्छा खासा मुनाफा भी किया होगा और बहुत लोग इस शेयर में अटक चुके होंगे क्योंकि हाल ही में ये सिर्फ चालीस रुपये का मिल रहा है जो 515 में था 2017-18 में। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि शेयर में अब निवेश कर सकते हैं या नहीं। हाँ, तो अब मैं आपको ये बोलती हूँ कि अगर ये शेयर आपको 35 या फोर्टी, फोर्टी रुपीज़ तक मिलता है तो आप इस शेयर में for swing trading, okay, not for long term, swing trading के लिए आप इसमें निवेश कर सकते हैं। 45 तक आप निकल सकते हैं। और अगर जिन लोगों को रिस्क लेना है कि हाँ चलो हज़ार दो हज़ार रुपये चले भी गए, डूब भी गए तो भी कुछ नहीं, या फिर ऐसे ब्लॉक हो जाए तो भी कुछ नहीं, तो वो लोग डाल सकते हैं कि सपोज़ अगर गवर्नमेंट मतलब फिर से इनको वैसे ऑर्डर्स मिलना स्टार्ट हो तो इस शेयर में फिर से वही बूम दिखेगा, मतलब फिर से वही कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो ऊंचा लाइक हाई पे हाई बनाता रहेगा और ऊपर जाएगा। तो आपको अगर रिस्क लेना है तो फॉर लॉन्ग टर्म आप इस शेयर को ले सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel. Thank you.